Hello Friends, स्वागत है आप सबका मेरे यूट्यूब चैनल जिसका नाम है vikas31tech। तो फ्रेंड्स, आप में से काफ़ी सारे यूट्यूबर्स ऐसे हैं जो अपने यूट्यूब चैनल पे काफ़ी ज़्यादा मेहनत कर रहे हैं, अपना ओरिजिनल कंटेंट भी डाल रहे हैं, लेकिन फिर भी उनका चैनल ग्रो नहीं हो रहा है। वो काफ़ी ज़्यादा परेशान हैं, उनकी वीडियोज़ पर ना तो व्यूज़ आ रहे हैं और ना ही उनके चैनल के ऊपर सब्सक्राइबर इंक्रीज़ हो रहे हैं, क्योंकि उनको community tab को यूज़ करना ही नहीं आता। उन्हें ये पता ही नहीं है कि अगर हम community tab को सही तरीके से यूज़ करेंगे तो हमारा जो चैनल है वो बहुत तेज़ी से ग्रो हो सकता है, क्योंकि यूट्यूब ने community tab के अंदर इतने नए नए अपडेट्स कर दिए हैं, उसमें इतने नए नए फीचर्स ऐड कर दिए हैं जिससे आप अपने चैनल को बहुत जल्दी बूस्ट कर सकते हैं, अपने चैनल को बहुत जल्दी ग्रो कर सकते हैं, उस पर व्यूज़ सब्सक्राइबर्स को इंक्रीज़ कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में मैं आपको community tab को यूज़ करना सिखाऊंगा कि आप किस तरीके से अपने यूट्यूब चैनल के community tab को यूज़ करके अपने जो आप व्यूज़ सब्सक्राइबर्स अपने चैनल को आप ग्रो कर सकते हैं। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो है, थोड़ी सी बड़ी ज़रूर है, लेकिन आपको अगर आप पूरा देख लेंगे तो आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा कि आपको community tab को कैसे यूज़ करना है। और साथ में मैं आपको ये भी बताऊंगा कि आपको उसमें किस तरीके के पोस्ट डालने हैं, मतलब आपको उसमें टेक्स्ट पोल, इमेज पोल, सारे लिंक वगैरह सब कुछ मैं आपको डालना सिखाऊंगा और ये भी बताऊंगा कि किस तरीके की पोस्ट डालने से आपका जो चैनल है वो तेज़ी से ग्रो होगा। तो वीडियो पूरी लास्ट तक आपको देखनी है, तभी आपको अच्छे से समझ में आएगी। वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पे न्यू हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन बेल को ऑन करके उसे ऑल पे सेट कर लें, जिससे आपको मेरी आने वाली हर एक नई वीडियो की अपडेट सबसे पहले मिले। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं।
तो फ्रेंड्स, हम आ चुके हैं अपने मोबाइल फ़ोन की स्क्रीन के ऊपर, जैसा कि आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे। तो यहाँ पे हमें सबसे पहले अपने यूट्यूब की जो एप्लीकेशन है उसको ओपन कर लेना है। तो मैं अपने यूट्यूब के एप्लीकेशन को यहाँ पे ओपन कर लेता हूँ और आपको अपने चैनल के अंदर लॉगिन कर लेना है। मैंने आपको सिखाने के लिए एक डमी चैनल से लॉगिन किया हुआ है, ठीक है। तो ये होम स्क्रीन आ गई मेरे जो एप्लीकेशन है, जो मेरा चैनल है, ठीक है। यूट्यूब की होम स्क्रीन आ गई। उसमें आपको राइट साइड में टॉप राइट कॉर्नर में आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा, अपने चैनल का आइकन दिखाई देगा, उस पर आपको क्लिक करना है। यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ से आप your channel के अंदर आ सकते हैं और यहाँ पे आपको कम्युनिटी का ऑप्शन मिल जाएगा। आप देख सकते हैं यहाँ पे स्क्रॉल करके कम्युनिटी वाले पे टैप कर सकते हैं और यहाँ से आप देख सकते हैं यहाँ पे community tab मिला हुआ है और यहाँ पे आप कुछ भी पोस्ट कर सकते हैं। कैसे करना है वो मैं आपको सिखाने वाला हूँ। तो इसके लिए अभी आपको बैक आ जाना है दोबारा होम पेज पे ही और यहाँ पे आपको सेंटर में आप देख सकते हैं यहाँ पे प्लस का एक आइकन दिखाई दे रहा होगा नीचे, जहाँ लिखा है होम, शॉर्ट्स, प्लस और फिर सब्सक्रिप्शन और लाइब्रेरी। तो यहाँ पे प्लस वाला जो आइकन है आपको इसके ऊपर क्लिक करना है और यहाँ से आपके सामने चार ऑप्शन आ जाएंगे। आप देख सकते हैं create a short, upload a video, go live, create a post. तो जो ये क्रिएट ए पोस्ट वाला ऑप्शन है यही कम्युनिटी पोस्ट भी होता है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे फोर्थ नंबर पे ये ऑप्शन है, तो हमें इसके ऊपर क्लिक करना है। तो मैं इस पर क्लिक करता हूँ।
तो इस पर क्लिक करते ही आप देख सकते हैं यहाँ पे क्या ऑप्शन आ गए हैं मेरे सामने। टेक्स्ट पोल आ गया है, इमेज पोल आ गया है और टेक्स्ट आ गया है। तो मैं आपको सारी चीज़ें सिखाऊंगा इसमें कैसे प्रॉपर यूज़ करना है आपको, और लास्ट में मैं आपको ये भी बताऊंगा कि इसमें कौन से पोस्ट हैं, किस तरीके के पोस्ट हैं जो आपको करने चाहिए जिससे आपका चैनल जो है जल्दी ग्रो हो, जल्दी आपके व्यूज़ सब्सक्राइबर बढ़े। तो वीडियो को पूरा देखना है आपको, ठीक है। इसमें आपको सबसे पहले यहाँ पे थर्ड नंबर पे जो ऑप्शन है टेक्स्ट का, आपको इसके ऊपर क्लिक करना है। इस पर आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपके सामने इस तरीके से स्क्रीन आ जाएगी। तो मैं आपको सबसे पहले यहाँ पे दिखा देता हूँ कि जो आपके चैनल का नाम है उसके सामने आपका जो भी ये पब्लिक लिखा है इसके साथ एक घड़ी लगी हुई है, आपको इस पर क्लिक करना है। मैं आपको समझा देता हूँ, यहाँ से आप अपनी पोस्ट को शेड्यूल भी कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे डेट है, इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ से आप कोई भी डेट सेलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद मैं इसे कैंसिल कर देता हूँ और यहाँ पे शेड्यूल टाइम, आप यहाँ से कोई भी टाइम सेलेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे उसके बाद आपको नीचे जो ये डन दिखाई दे रहा है आपको सिंपल इस पर क्लिक कर देना है अगर आप शेड्यूल करना चाहते हैं तो, ठीक है। वो मैंने आपको बता दिया। उसके बाद आपको यहाँ पे नीचे दो आइकन दिखाई दे रहे होंगे, आप देख सकते हैं यहाँ पे। यहाँ पे सेकंड वाले पे आपको क्लिक करना है, इमेज सेलेक्ट करनी है, कोई भी एक इमेज आप सेलेक्ट कर सकते हैं यहाँ से। जैसे मैं ये वाली इमेज सेलेक्ट कर लेता हूँ, उसके बाद नेक्स्ट कर लेता हूँ। तो यहाँ पे आप इसमें चाहे तो कुछ भी एडिट कर सकते हैं। नीचे आपको तीन ऑप्शन दे रखे हैं, टेक्स्ट, फिल्टर, स्टिकर्स, ठीक है। टेक्स्ट पे क्लिक करेंगे, मैं आपको एडिट करके दिखा देता हूँ। जैसे यहाँ पे आप कुछ भी लिखना चाहें कि आप सब्सक्राइब मी या फॉलो मी या फिर अपने चैनल का नाम मैं यहाँ पे लिख के आपको दिखा देता हूँ एक बार, ठीक है। यहाँ से आप कलर चेंज कर सकते हैं, जो कलर आप चाहें वो यहाँ से आप सिलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद आपको डन कर देना है और आप इस टेक्स्ट को पकड़ के जहाँ चाहें वहाँ रख सकते हैं, ठीक है। मैं यहाँ पे रख के दिखा देता हूँ आपको। उसके बाद आप चाहें तो इसमें फ़िल्टर लगा सकते हैं, कोई भी आप देख सकते हैं, इसमें जो फ़िल्टर आप लगाना चाहें वो आप लगा सकते हैं। उसके बाद डन कर सकते हैं। इसमें स्टिकर ऐड कर सकते हैं आप, कोई भी अगर आप स्टिकर लगाना चाहें तो वो यहाँ से सिलेक्ट करके आप ऐड कर सकते हैं। उसके बाद आपको यहाँ पे नेक्स्ट कर देना है। नेक्स्ट करने के बाद आपकी जो ये इमेज है वो यहाँ पे आ जाएगी। इसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं सिलेक्ट इमेजेस, आप पांच इमेजेस तक इसमें एक साथ डाल सकते हैं। तो यहाँ पे अगर आप कुछ एडिट करना चाहें तो अब भी अगर आप इसमें कुछ एडिट करना चाहते हैं तो ये पेंसिल का आइकन इस इमेज के ऊपर आपको दिखाई दे रहा होगा। और अगर आप हटाना चाहते हैं, दूसरी लगाना चाहते हैं, इसको नहीं लगाना चाहते तो यहाँ पे डिलीट का ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा राइट साइड में। तो आप जैसा चाहें यहाँ पे एडिट करेंगे तो वापस आप यहीं पे आ गए, ठीक है। बैक कर देता हूँ, नेक्स्ट कर दिया मैंने, दोबारा से आ जाएगी ये इमेज, ठीक है। तो ये इस तरीके से आ गई। उसके बाद आपको यहाँ पे पोस्ट, अगर आप चाहें तो इसे पोस्ट कर सकते हैं। जैसे मैंने ये इमेज लिख दी, इस पर मैं कुछ लिख भी सकता हूँ कि आपको ये पिक कैसी लगी, ये पिक कैसी लगी। आप ऐसे इस तरीके से कुछ भी यहाँ पे लिख सकते हैं रैंडम। ये मैंने आपको सिखाने के लिए बताया कि आप कोई इमेज डाल सकते हैं, आप अपने चैनल से रिलेटेड कोई इमेज डाल सकते हैं और उस पर लोगों से पूछ सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे पोस्ट कर देना है। तो आप देख सकते हैं पोस्ट क्रिएट हो गया है। मैं आपको बाद में ये सारे पोस्ट दिखाऊंगा जो मैं आपको अब सिखा रहा हूँ। उसके बाद दोबारा आपको प्लस पे आइकन पे क्लिक करके यहाँ पे फिर से फोर्थ नंबर जो क्रिएटिव पोस्ट का ऑप्शन है आपको इसके ऊपर क्लिक करना है, ठीक है। उसके बाद मैं आपको अब यहाँ पे बताता हूँ कि आप थंबनेल के साथ अपना वीडियो का लिंक कैसे लगा सकते हैं। मतलब आप कोई नई वीडियो डालते हैं तो उसका थंबनेल और उसका जो लिंक है वो आप अपने कम्युनिटी पोस्ट के अंदर कैसे डालेंगे। तो मैं यहाँ से एक थंबनेल सेलेक्ट कर लेता हूँ। जैसे मेरा ये वाला थंबनेल है, मैंने इसे सिलेक्ट किया और नेक्स्ट पे क्लिक किया। तो आप देख सकते हैं ये जो थंबनेल है ये पूरा नहीं आ रहा है। तो इसे हम सबसे पहले क्या करेंगे, अब यहाँ पे बैक आ जाएंगे, यहाँ से बैक आ जाएंगे। अब हम जाएंगे एक एप्लीकेशन के अंदर जिसका नाम है पिक्सल लैब, ठीक है। पिक्सल लैब एप्लीकेशन को मैं ओपन कर लेता हूँ। वहाँ पे वो इमेज क्यों नहीं आ रही, क्योंकि वहाँ पे कम्युनिटी पोस्ट के अंदर आपको स्क्वायर पिक बनानी पड़ेगी, मतलब स्क्वायर साइज होना चाहिए उसका, ठीक है। हम इस पिक्सल लैब के अंदर आ गए, इस टेक्स्ट को सिलेक्ट कर रखा है, इसको यहाँ से डिलीट कर देंगे, ओके कर देंगे। उसके बाद यहाँ पे सबसे पहले हम साइज़ सेलेक्ट करेंगे। तो यहाँ पे टॉप राइट कॉर्नर में आपको थ्री डॉट्स दिखाई दे रहे हैं, आपको इन थ्री डॉट्स पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपको काफ़ी सारे ऑप्शन मिलेंगे। यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलेगा इमेज साइज़ का जो फिफ्थ नंबर पे है, इस पर क्लिक करना है। यहाँ से आपको आप देख सकते हैं प्रीसेट कस्टम है, कस्टम वाले पे इस पर क्लिक करना है और यहाँ से आपको स्क्वायर में चाहिए तो यहाँ पे स्क्वायर में क्लिक कर लेंगे और उसके बाद ओके कर देंगे। तो ये जो साइज़ है ये स्क्वायर साइज़ है। उसके बाद आप चाहें तो इसका कोई कलर भी कर सकते हैं। तो यहाँ पे नीचे आपको काफ़ी सारे ऑप्शन आप देख सकते हैं। तो यहाँ पे आपको फोर्थ नंबर पे एक ऑप्शन मिलेगा, स्क्वायर लगा हुआ है जिसमें, ठीक है। यहाँ पे एक कलर का ऑप्शन है, सबसे पहले इस कलर पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे कलर में आप जो चाहें कलर यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हैं। आप ग्रेडियंट करना चाहें तो यहाँ से इस तरीके से ग्रेडियंट कलर भी आप सिलेक्ट कर सकते हैं। काफ़ी सारे कलर हैं, आप देख सकते हैं यहाँ पे, ठीक है। जो आपको अच्छा लगे वो आप यहाँ से कलर ले सकते हैं। जैसे मैंने ये वाला ले लिया, ठीक है, डन कर देंगे। उसके बाद आपको यहाँ पे टॉप लेफ्ट कॉर्नर में ऊपर प्लस का आइकन दिखाई दे रहा होगा, हम अपनी उस इमेज को यहाँ पे इंपोर्ट करेंगे। तो यहाँ पे प्लस करेंगे और यहाँ पे फ्रॉम गैलरी पे क्लिक करेंगे। उसके बाद हम यहाँ से वो इमेज सेलेक्ट कर लेते हैं और आप देख सकते हैं ये इमेज यहाँ पे इस तरीके से आ चुकी है। हमें पूरी इमेज चाहिए तो हम यहाँ पे डन कर देंगे। उसके बाद हम इस इमेज को पकड़ के जहाँ चाहें वहाँ रख सकते हैं। हम चाहें तो इसे यहाँ पे रख के इसे इस तरीके से पकड़ के जूम कर सकते हैं और थोड़ी सी जूम होगी, इसे ऐसे सेंटर में हम सेट कर देंगे इस तरीके से, ठीक है। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये इमेज हमारी सेट हो गई। उसके बाद अगर आप यहाँ पे कुछ लिखना चाहें या इसका बैकग्राउंड कलर कुछ और करना चाहें तो पहले हम वो कर लेते हैं। दोबारा कलर पे आ गए हम, ठीक है। ग्रेडियंट में ही मैं इसमें कोई और कलर सेलेक्ट कर लेता हूँ, जो अच्छा लगे वो आप यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हैं। जैसे मैं और कोई कलर ले लेता हूँ, या कलर में जाते मैं इसमें कुछ और कलर सेलेक्ट कर लेता हूँ। ठीक है, जो अच्छा लगे आपको आप वो कलर सेलेक्ट कर सकते हैं। जैसे ये वाला कलर है, मैं इस वाले कलर को सिलेक्ट कर लेता हूँ। ठीक है, डन कर देता हूँ। अब यहाँ पे आप अगर कुछ लिखना चाहते हैं तो वो भी आप यहाँ पे लिख सकते हैं। जैसे आप अपनी वीडियो का जो लिंक डालेंगे वो कम्युनिटी पोस्ट में इस इमेज के ऊपर दिखाई देगा, तो उसके लिए भी आप यहाँ पे लिख सकते हैं। ठीक है, क्या कैसे लिखना है वो मैं आपको बता देता हूँ। यहाँ पे नीचे आप देख सकते हैं आपको ए का एक आइकन दिखाई दे रहा होगा सेकंड नंबर पे, आपको इस पर क्लिक करना है और यहाँ से आप टेक्स्ट पे क्लिक करेंगे प्लस। यहाँ पे आप देख सकते हैं न्यू टेक्स्ट का आपको एक बॉक्स दिखाई दे रहा है, आपको इसके ऊपर डबल क्लिक करना है और यहाँ से आप कुछ भी लिख सकते हैं। यहाँ पे लिख सकते हैं क्लिक ऑन अबव लिंक, क्योंकि जो लिंक डालेंगे वो कम्युनिटी पोस्ट में आप ऊपर दिखाई देगा इमेज के, तो यहाँ पे आप ऐसे लिख सकते हैं click on above link, okay कर देंगे। उसके बाद आप इसे बड़ा कर सकते हैं इस तरीके से। ठीक है, क्लिक का सी आप बड़ा कर लें। ठीक है, देखने में अच्छा लगेगा इस तरीके से। उसके बाद आप चाहें तो इसमें कलर चेंज कर सकते हैं, जो आप कलर करना चाहें वो भी मैं आपको बता देता हूँ। यहाँ पे नीचे आप देख सकते हैं काफ़ी सारे ऑप्शन हैं आपके सामने। यहाँ पे कलर का एक ऑप्शन आएगा जब आप इसे स्क्रॉल करेंगे। ठीक है, तो कलर में आप यहाँ पे वाइट कलर कर सकते हैं, ब्लैक कर सकते हैं, बिल्कुल ब्लैक अच्छा लग रहा है तो हम ये रहने देंगे। ठीक है, उसके बाद आप यहाँ पे इसको आप अब क्या कर सकते हैं, यहाँ पे ये लिख दिया आपने। ठीक है, और बड़ा करना चाहें तो और बड़ा कर सकते हैं, क्लिक ऑन अबव लिंक। ठीक है, और यहाँ पे आप एक और टेक्स्ट ऐड करेंगे, एक और न्यू टेक्स्ट आया और हम इसे पकड़ के नीचे ले आएंगे और यहाँ पे हम लिखेंगे thanks, thanks for your support, ये हम लिख देंगे यहाँ पे, ओके कर देंगे। इसको भी बड़ा कर लेंगे यहाँ से पकड़ के नीचे से, ये यहाँ पे हमने लिख दिया। इसका कलर भी हम स्क्रॉल करके नीचे कलर पे आएंगे, इसको भी ब्लैक कर लेंगे। जो आप चाहें वो कलर कर सकते हैं, मैं बस आपको सिखाने के लिए बता रहा हूँ किस तरीके से आप एडिट कर सकते हैं। ठीक है, ये आ गया। उसके बाद डन कर देंगे और यहाँ से आप बाहर क्लिक करके देखेंगे तो आपकी जो ये इमेज है, ठीक है, यहाँ पे इस तरीके से। उसके बाद आपको यहाँ पे इसे सेव करना है। सेव कैसे करना है, ऊपर आप देख सकते हैं यहाँ पे आपको सेव का ये ऑप्शन दिखाई दे रहा है प्लस के आइकन के साथ में, तो आपको इस पर क्लिक करना है और इसको आप सेव एज प्रोजेक्ट करना चाहते हैं या सेव एज इमेज, हम एज ए इमेज सेव करना चाहते हैं। ठीक है, उसके बाद यहाँ से आपको कुछ नहीं छेड़ना, सिंपल आपको सेव टू गैलरी कर देना है। तो ये जो इमेज है आपकी वो गैलरी में सेव हो गई है। उसके बाद हमें इस एप्लीकेशन से बाहर आ जाना है, तो हम इसको हटा देंगे एप्लीकेशन को और वापस अपने यूट्यूब के एप्लीकेशन के अंदर आ जाएंगे। यूट्यूब में आने के बाद आपको फिर से ये प्लस वाला जो आइकन है सेंटर में नीचे, इस पर क्लिक करना है और यहाँ से क्रिएट ए पोस्ट के ऊपर क्लिक करना है। उसके बाद आपको अब ये इमेज जो हमने बनाई थी वो यहाँ पे आ चुकी है। ठीक है, आप देख सकते हैं यहाँ पे ये इस तरीके से इमेज आ गई है।
तो ये इमेज तो आ गई है, लेकिन अभी हमें अपनी वीडियो का लिंक भी चाहिए, जिस वीडियो की ये इमेज है उसका लिंक भी चाहिए। तो उसके लिए हमें एक स्टेप और बैक आ जाना है अभी, और अपने वाई टी स्टूडियो के अंदर जाना है। वाई टी स्टूडियो की जो एप्लीकेशन है उसके अंदर जाना है और यहाँ पे हमें कंटेंट पे क्लिक करना है। ये तो डैशबोर्ड हो गया हमारा, जो ये है ये तो हमारा डैशबोर्ड हो गया। उसके बाद नीचे सेकंड ऑप्शन कंटेंट है, यहाँ पे आपका सारा कंटेंट आ जाएगा और जो वो इमेज है जिस वीडियो की वो वहाँ से आ, यहाँ से आप उसका लिंक कॉपी करेंगे। मैं तो आपको सिखाने के लिए बता रहा हूँ, ठीक है, वो इमेज किसी और की है, ठीक है, मैं आपको सिर्फ सिखाने के लिए बता रहा हूँ। जैसे इसमें से कोई भी वीडियो जो हम डालना चाहते हैं, शेयर वीडियो, दोबारा से बता देता हूँ कैसे किया मैंने। यहाँ से यहाँ पे जो वीडियो के आगे थ्री डॉट्स दिखाई दे रहे हैं आपको, इस पर क्लिक करना है और यहाँ से शेयर वीडियो के ऊपर क्लिक करना है। उसके बाद आपको यहाँ पे कॉपी का ऑप्शन मिल गया, कॉपी कर लिया हमने, लिंक कॉपी हो गया। उसके बाद हम वापस अपनी यूट्यूब के एप्लीकेशन के अंदर आ गए और यहाँ से अब हम क्या करेंगे, टेक्स्ट के अंदर जाएंगे। उसके बाद हम यहाँ पे सिलेक्ट करेंगे, नीचे से सेकंड नंबर पे जो इमेज का ऑप्शन है इस पर सिलेक्ट करेंगे। उसके बाद हम अपनी इमेज को सिलेक्ट करेंगे और नेक्स्ट करेंगे, यहाँ से भी नेक्स्ट कर देंगे। अब आप देख सकते हैं पूरी इमेज आ रही है मेरी, ये यहाँ पे पूरी इमेज आपको दिखाई दे रही है। अब इसमें कुछ भी एडिट कर सकते हैं आप। यहाँ पे जो हमने वीडियो का लिंक कॉपी किया था वो यहाँ पे हम लेके आएंगे और यहाँ पे पेस्ट कर देंगे। और उसके बाद हम इसे यहाँ पे ऊपर जो पोस्ट का ऑप्शन है इसे पोस्ट कर देंगे। तो आप देख सकते हैं ये पोस्ट भी क्रिएट हो गया है। मैं आपको दिखा भी देता हूँ। अगर यहाँ पे हम अपने चैनल के आइकन पे क्लिक करके your channel के अंदर जाते हैं, उसके बाद यहाँ पे स्क्रॉल करके कम्युनिटी के अंदर आते हैं, तो आप देख सकते हैं यहाँ पे मैंने जो दो पोस्ट किए हैं, ये अभी किया था मैंने और ये पहले किया था जो ये पिक डाली थी मैंने, ठीक है, ये दोनों यहाँ पे आ गई। अब वापस बैक आ जाते हैं और यहाँ पे फिर से आपको प्लस वाले आइकन पे क्लिक करना है। अगर अब आप चाहते हैं कि सिर्फ आपको लिंक डालना है कोई, ठीक है, अपनी वीडियो का किसी का भी लिंक डालना है, तो उसके बाद भी आपकी जो उसका यूआरएल है वो कैसे दिखाई देगा वो मैं आपको बता देता हूँ, दिखा देता हूँ उसकी इमेज कैसे आएगी। जैसे आपको फोर्थ नंबर पे क्रिएट ए पोस्ट है, आप सिर्फ लिंक डालना चाहते हैं और कुछ डालना नहीं चाहते, तो यहाँ पे सिंपल आप टेक्स्ट पे क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पे जो अभी हमने लिंक कॉपी किया था वो यहाँ पे पेस्ट कर देंगे सिंपल, और सिंपल इसे पोस्ट कर देंगे। ये आपने पोस्ट कर दिया, लेकिन इसमें एक अलग चीज़ है वो मैं आपको दिखाता हूँ। जैसे हमने सिर्फ लिंक डाला, हम फिर से अपने चैनल के आइकन पे क्लिक करेंगे, यहाँ से your channel के अंदर जाएंगे। Your channel के अंदर जाके हम यहाँ से कम्युनिटी पे जब टैप करेंगे तो आप देख सकते हैं मैंने सिर्फ लिंक डाला था यहाँ पे, और यहाँ पे वो वीडियो भी आ गई साथ में ही। तो आप यहाँ से क्लिक करके इस वीडियो को देख सकते हैं, ठीक है। तो ये काफ़ी अमेजिंग है फीचर, ठीक है। उसके बाद बैक आ जाएंगे। अब मैं आपको बताता हूँ कि आपको किस तरीके के पोस्ट अपने Community tab में ज़रूर से ज़रूर करने चाहिए अपने चैनल को जल्दी ग्रो करने के लिए, जल्दी व्यूज़ सब्सक्राइबर्स को इंक्रीज़ करने के लिए। तो आपको क्या करना है, सिंपल इस प्लस वाले आइकन पे क्लिक करना है। फिर से यहाँ पे क्रिएटिव पोस्ट का ऑप्शन है। उसके बाद आपको यहाँ पे टेक्स्ट पोल, सबसे पहले मैं आपको बताऊंगा टेक्स्ट पोल, आपको इसके ऊपर क्लिक करना है। यहाँ से आपको ऑडियंस से कुछ भी पूछ सकते हैं आप। ये वो पोस्ट हैं जो मैं आपको अब बता रहा हूँ जो आपको ज़रूर करने चाहिए। टेक्स्ट पोल और इमेज पोल है, मैं आपको दोनों करने सिखाऊंगा। तो टेक्स्ट पोल में आपको जैसे यहाँ पे आप अपनी ऑडियंस से कुछ भी पूछ सकते हैं। जैसे मैं यहाँ पे लिख देता हूँ कि आपके यूट्यूब, hindi में भी लिख सकते हैं आप, आपके यूट्यूब चैनल पर कितने सब्सक्राइबर्स हैं, सब्सक्राइबर्स हैं, ठीक है। इस तरीके से आप पूछ सकते हैं, क्वेश्चन मार्क लगा सकते हैं आप, ठीक है। यहाँ पे ऐड ऑप्शन का है, यहाँ पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आप लिख सकते हैं ज़ीरो से हंड्रेड। उसके बाद दूसरे ऑप्शन में आप डाल सकते हैं हंड्रेड से फाइव हंड्रेड के बीच में। उसके बाद आप ऐड अनदर ऑप्शन आ रहा है, इस पर आप क्लिक करके और कर सकते हैं। यहाँ पे फाइव हंड्रेड से यहाँ पे आप डाल सकते हैं वन थाउजेंड। उसके बाद एक और ऑप्शन आप ऐड कर सकते हैं, यहाँ पे लिख सकते हैं एक हज़ार से ज़्यादा, ठीक है। इस तरीके से आप लिख सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे ऊपर पोस्ट का ऑप्शन है, आप चाहें तो इसे शेड्यूल भी कर सकते हैं, वो मैंने आपको पहले ही बता दिया। उसके बाद ऊपर पोस्ट है तो आप इसे पोस्ट कर देंगे। मैं आपको अभी बाद में दिखाऊंगा ये किस तरीके से दिखाई देगा। उसके बाद अब लास्ट जो ऑप्शन है वो है इमेज पोल का, वो भी मैं आपको सिखा देता हूँ। उसके बाद आपको यहाँ पे प्लस के ऊपर क्लिक करना है और यहाँ पे फिर से क्रिएट ए पोस्ट पे क्लिक करना है। और उसके बाद आप यहाँ पे सेकंड ऑप्शन देख सकते हैं इमेज पोल का, तो आपको इमेज पोल, पोल पे क्लिक करना है। और यहाँ से आप देख सकते हैं आपके सामने इस तरीके से स्क्रीन आ जाएगी। तो आप अपनी ऑडियंस से कुछ भी पूछ सकते हैं। उसमें टेक्स्ट पोल था, टेक्स्ट के ज़रिए पूछ सकते थे, इसमें आप इमेजेस डाल सकते हैं। जैसे मैं यहाँ पे लिख सकता हूँ आप कौन सी एप्लीकेशन ज़्यादा यूज़ करते हैं। मैंने ये वाला क्वेश्चन पूछ लिया। अब इससे रिलेटेड मैं यहाँ पे इमेजेस डाल सकता हूँ। तो ऑप्शन वन है जो, इस पे हम क्लिक करेंगे यहाँ पे इमेजेस पे, तो यहाँ पे हम वो इमेजेस डाल सकते हैं। जैसे मैंने यूट्यूब की डाल दी, यहाँ पे नीचे जो ऑप्शन वन है उस पर हमने लिख दिया यूट्यूब। इसमें सेकंड ऑप्शन है, इस पर क्लिक कर लिया। अब इस पर यहाँ पे हम कोई इमेज डाल सकते हैं। यहाँ पे मैंने एक काइन मास्टर डाल दिया, जैसे मान लीजिए पे काइन मास्टर लिख दिया। आप चाहें तो यहाँ पे और ऐड कर सकते हैं, ऐड ऑप्शन पे क्लिक करके आप देख सकते हैं दो और आ गए, ठीक है। तो चार आप, आप ऐड कर सकते हैं। मैं आपको अभी दो ही करके दिखा रहा हूँ, ठीक है। ये दो हो गई। उसके बाद आप इसे जब पोस्ट करेंगे तो आप देख सकते हैं ये कितना अच्छा दिखाई देगा, वो मैं आपको अभी बताऊँगा। तो ये पोस्ट पे क्लिक कर दिया मैंने।
तो ये पोस्ट हो गया, मैं आपको दिखाता हूँ ये किस तरीके से दिखाई दे रहा है। तो यहाँ पे हम अपने चैनल के आइकन पे क्लिक करेंगे, उसके बाद your channel के अंदर जाएंगे, नीचे यहाँ पे कम्युनिटी पे क्लिक करेंगे और आप देख सकते हैं ये मैंने इमेज पोल किया था अभी, इस तरीके से ये दिखाई देगा, कितना अच्छा लग रहा है। और मैंने जो ये टेक्स्ट पोल किया था वो आप देख सकते हैं इस तरीके से दिखाई देगा। यहाँ आप वोट कर सकते हैं, ठीक है, इससे सिलेक्ट कर लेंगे लोग इनमें से जो भी ऑप्शन होगा। यहाँ पे लिंक डाला था मैंने, यहाँ पे थंबनेल के साथ लिंक डाला था और यहाँ पे मैंने पिक डाल के दिखाई थी। तो ये पांचों मैंने तरह की पोस्ट मैंने आपको सिखा दी। community tab को कंप्लीट यूज़ करना मैंने आपको सिखा दिया, जिसमें से आपकी ये इमेज वाली, इमेज पोल वाली और टेक्स्ट पोल वाली ये पोस्ट आपको ज़रूर करनी है अपने चैनल को ग्रो करने के लिए। तो उम्मीद करता हूँ आपको ये अब सब कुछ समझ में आ गया होगा अच्छे से।
तो फ्रेंड्स, अब आप सीख गए होंगे कि आप community tab को किस तरीके से यूज़ कर सकते हैं। उसके सारे फीचर्स के बारे में मैंने आपको बता दिया है, उसमें किस तरीके के पोस्ट आप कर सकते हैं वो मैंने आपको सब अच्छे से सिखा दिया है। अगर फिर भी वीडियो से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन कैरी है आपके माइंड में तो आप मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हैं। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो, पसंद आई हो तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें। Thank you.